बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Aliakhan और आप देख रहे हैं YouTube channel support nature with Alia Khan. आज आप देख रहे हैं यहाँ पर कोल्ड ड्रिंक की बोतलों का ढेर लगा हुआ है और मैं आज आपको इनसे planter बनाना बताऊंगी। मैं कभी भी इन बोतलों को फेंकती नहीं हूँ, बल्कि मुझे जहाँ से भी मिलती हैं मैं बोतलें जमा कर लेती हूँ और फिर इन्हें अपने गार्डन में इस्तेमाल करती हूँ। और आज मैं इसका क्या इस्तेमाल बताने वाली हूँ वो आप देखते रहिएगा। मैंने कुछ बोतलें ले ली हैं और इनको साफ़ करके इसके रैपर्स वगैरह उतार दिए हैं और इसके बाद बोतल के नीचे के साइड से मैंने इसे काट दिया है। आमतौर से जब हम planters बनाते हैं तो ऊपर के साइड से काटते हैं, लेकिन मैंने यहाँ नीचे के साइड से काटे हैं और इसकी भी एक वजह है, वो भी मैं अभी आपको बताती हूँ। पहले आप इस तरह से बोतल की कटिंग कर लें और जितनी भी बोतल्स आपके पास हैं, ढेर सारी बोतलों की आप cuttings कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इन तमाम बोतलों की मैंने ये कटिंग कर ली है और अब इन्हें रखना होगा क्योंकि मैंने नीचे से इसको काट दिया है और यहाँ से मैं मट्टी भरूंगी, इसमें पौधा लगाऊंगी। अब इसे रखेंगे कैसे? रखना भी इसका बहुत आसान है। हमारे पास बहुत सारे खाली गमले पड़े होते हैं, तो ये मेरे पास खाली गमले हैं। इन खाली गमलों के अंदर थोड़ी सी मट्टी डालकर इन बोतलों को लगा देंगे। गमले में मट्टी डालकर इन बोतलों को लगाने के और भी फ़ायदे हैं, वो भी मैं आपको साथ साथ बताती रहूँगी। तमाम बोतलों में मट्टी डालने के बाद आपको जो भी कटिंग लगाना है वो कटिंग करके और इन बोतलों में लगा देंगे। इसे पानी देंगे और कुछ दिन में ही पौधों की जड़ें निकल आएंगी, cuttings की जड़ें निकल आएंगी, पौधे आपके तैयार हो जाएंगे। अब मैं बताती हूँ कि इन बोतलों को मैंने इस तरह से क्यों काटा और इन बोतलों के और क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो इस बोतल को जब इस तरह से काटेंगे तो ये एक ही गमले में बहुत सारी बोतलें आ जाएंगी। आप देख सकते हैं मैंने एक गमले में ये कितनी बोतलें लगाई हैं। इस तरह से जगह की जो कमी होगी वो भी दूर होगी। और इस तरह से बोतल में पौधा लगाने का दूसरा फ़ायदा ये है, हमने गमले के अंदर मट्टी भरी है और उसमें ये बोतलें लगाई हैं। जब ये पौधे बड़े होने लगेंगे, इनकी जड़ें निकल आएंगी तो जड़ें बोतल में से निकल के मट्टी के अंदर जाएंगी जो गमले में मौजूद है और पौधे की ग्रोथ होती रहेगी। दूसरा फ़ायदा हो गया। अब तीसरा जो फ़ायदा है वो ये, आप सोच रहे होंगे कि मैंने इन बोतलों को इस तरह से काटा है, गमले के अंदर लगाई हैं तो गमले में ही लगा देती, नहीं, इस तरह से हर बोतल के अंदर एक एक पौधा है, अलग अलग पौधे हैं ये। अगर आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो आपसे जब कोई पौधा मांगेगा आप ये एक बोतल निकालेंगे और उसे दे देंगे। इस तरह से बहुत आसानी रहेगी, बजाय इसके कि आप गमले में से पौधे को निकालें और उसकी जड़ें ख़राब हों और किसी को पौधा दें। और फिर उससे अगला फ़ायदा ये है कि जब हम किसी दूसरे गमले में अगर इसको शिफ्ट करना है तो ये ख़राब नहीं होगा पौधा और आसानी के साथ बोतल में से पौधे को निकाल कर हम दूसरे किसी बड़े गमले में या ज़मीन में इसे लगा देंगे। और पांचवा और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है, बाज़ दफ़ा हमें मुश्किल होती है कि बिल्लियाँ गमलों की मिट्टी को ख़राब कर देती हैं। अगर इस तरह से बोतलें तैयार की जाएं और अपने पौधों के गमलों में इन बोतलों को लगा दिया जाए तो बिल्लियाँ मिट्टी को गंदा नहीं करेंगी। मेरे घर में भी बिल्लियाँ हैं और बाहर से भी बिल्लियाँ आ जाती हैं जो पौधों को गंदा कर देती थी। बहुत सारे मैंने टोटके आजमाए लेकिन मुझे किसी से भी फ़ायदा नहीं हुआ। मैं बोतलों में इस तरह से पौधे तैयार करती थी, बिल्लियाँ मुझे भी तंग करती थी। एक दिन मुझे यही ख़याल आया कि इन बोतलों का अगर गमले में लगा दिया जाए तो वहाँ पर बिल्लियाँ नहीं आएंगी और फिर मैं अपने इस तजर्बे में कामयाब भी रही। और छठा और आखिरी फ़ायदा ये है, जब हम इस तरह से गमले में बोतलों को लगा देंगे तो ये मल्चिंग का भी काम देंगी। तो देखा, मैंने इन छोटी छोटी बोतलों से जो हमारे पास कचरे में पड़ी रहती हैं, हम कचरे में डाल देते हैं, इनसे मैंने आपको planter बनाना बताया, उन उन planter से कितने सारे फ़ायदे भी बताए। आपको ये वीडियो कैसी लगी है, ज़रा से भी अगर आपको फ़ायदा हुआ है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।